उधर कोरोना नियमों के उल्लंघन का एक वीडियो गुजरात के पंचमहाल से भी सामने आया, जहां एक शादी में शामिल लोगों ने कोरोना नियमों की जमकर धज्जियां उड़ाई। शादी में सैकड़ों की संख्या में शामिल लोग जमकर जश्न मनाते नजर आए। किसी को न तो कोरोना का डर था, न ही नियमों की परवाह थी। बारात में शामिल किसी भी शख्स ने मास्क पहनना जरूरी नहीं समझा और आम दिनों की तरह शादी के जश्न में नाचते गाते नजर आए। शादी के इस जश्न में दो गज की दूरी बहुत दूर की बात साबित हुई। दूल्हे को कंधे पर उठाए बाराती जमकर झूमते नजर आए। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने दूल्हे के परिवार के खिलाफ केस दर्ज कर कार्रवाई का भरोसा दिया। इस बीच बेंगलुरु में कोरोना टेस्ट के लिए लोगों से जोर जबरदस्ती करने का वीडियो वायरल हुआ, जिसके बाद नगर निगम के कमिश्नर ने मामले की जांच का आदेश दिया। आरोप है कि वहां के एक इलाके में लोगों को सरकारी कर्मचारियों ने कोरोना टेस्ट कराने के लिए परेशान किया। वायरल हुए एक वीडियो में तो कोरोना टेस्ट करने वाला एक कर्मचारी एक लड़के से मारपीट करता दिखा। इन लोगों ने पहले इस लड़के से कोरोना का टेस्ट कराने को कहा, जिसके बाद लड़के ने दो टूक मना किया। फिर क्या था, एक शख्स उस पर टेस्ट कराने के लिए दबाव बनाने लगा, लेकिन लड़का लगातार मना करता रहा। यही नहीं, एक बार तो उसने ऊंची आवाज में गुस्सा कर इनकार भी किया। फिर क्या था, वहां मौजूद कर्मचारियों ने उसके साथ बदसलूकी करना शुरू कर दिया। दो कर्मचारी उसे धक्का देकर जांच वाली टेबल तक लाए और फिर उनमें से एक पर वो एक ने थप्पड़ बरसाने शुरू किए। यही नहीं, उसने लड़के का एक हाथ मरोड़ा और उसे जमीन पर गिराकर मारने लगे। इस बीच दूसरे शख्स ने भी लड़के को पीटा, उसकी गर्दन पकड़कर टेबल तक लगाया। एक और वायरल हो रहा है वीडियो जिसमें दो लोग कोरोना टेस्ट करवाने से मना करने वाले शख्स के साथ जोर जबरदस्ती करते दिखे। और बड़ी खबर आ रही है कोरोना से जुड़ी हुई। देश में कोरोना के मामलों में लगातार गिरावट देखी जा रही है। पिछले चौबीस घंटे में देश में कोरोना के एक लाख छियानवे हजार नए मरीज मिले। इकतालीस दिन बाद देश में कोरोना के नए मरीजों की संख्या दो लाख के नीचे आई है। वहीं एक दिन में तीन हजार पांच सौ ग्यारह मरीजों ने दम तोड़ दिया। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक एक दिन में करीब तीन लाख सत्ताईस हजार लोग ठीक भी हुए। आंकड़ों के मुताबिक देश में कोरोना की पॉजिटिविटी रेट दस प्रतिशत से भी कम हो गई। उधर गुजरात में कोरोना कर्फ्यू के बीच दुकानें खोलने की इजाजत मिलने पर कई जगहों पर बाजारों में भीड़ उमड़ पड़ी। पिछले हफ्ते विजय रूपाणी सरकार राज्य के छत्तीस शहरों में सत्ताईस मई तक रोजाना सुबह नौ से दोपहर तीन बजे तक बाजार खोलने की मंजूरी दे चुकी है, जिसके बाद लोगों ने घरों से निकलकर खरीदारी ऐसे शुरू कर दी जैसे कोरोना काल से पहले त्योहारों पर बाजारों में भीड़ जुटती थी, जिसकी कुछ तस्वीरें सूरत से सामने आई, जहां बाजार में पैर तक रखने की जगह नहीं मिली। कुछ लोग पूरे परिवार के साथ घर से निकल पड़े, बच्चे, बुजुर्ग, हर उम्र के लोग बाहर घूमते मिले। भीड़ तो भीड़, इनमें कई लोगों ने मास्क तक नहीं लगाया, कुछ लगाए दिखे तो वो भी सिर्फ दिखावे के लिए।
केवल गुजरात ही नहीं बल्कि ओडिशा में भी एक जून तक लागू लॉकडाउन के बीच बड़ी संख्या में लोग सब्जी खरीदने के लिए मंडी पहुंचे, जहां भीड़ जुटने पर पुलिस ने उन पर कार्रवाई की, जिसकी कुछ तस्वीरें राजधानी भुवनेश्वर की एक सब्जी मंडी से सामने आई, जहां एक एक कर बड़ी संख्या में लोगों के इकट्ठे होने की वजह से पुलिस को यह एक्शन लेना पड़ा। पुलिस वालों ने सब्जी मंडी के बाहर खड़े एक स्कूटर को क्रेन की मदद से उठवाया और मिनी ट्रक में रखवा दिया। ये कार्रवाई यही नहीं रुकी, पुलिस ने उस स्कूटर के मालिक का चालान भी काटा। जिस वक्त ये कार्रवाई की गई उस वक्त सब्जी मंडी में कोरोना नियमों का पालन होता नहीं दिखा। सब्जी बेच रहे दुकानदारों ने सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को ताक पर रख दिया। वहां बिना दूरी बनाए सब्जियों की दुकानें लगी नजर आई। मंडी में कुछ लोगों ने तो मास्क लगाने तक की जहमत नहीं उठाई। ऐसी ही तस्वीरें वहां की कुछ और सब्जी मंडियों से भी सामने आई। उधर महाराष्ट्र और गुरुग्राम की तरह दिल्ली में भी ड्राइव थ्रू वैक्सीनेशन की शुरुआत होगी। मतलब ये कि लोग अप, अपनी कार में बैठे बैठे कोरोना का टीका लगवा सकेंगे। इसके लिए दिल्ली सरकार ने Aakash health care super speciality hospital के साथ मिलकर द्वारिका के वेगस मॉल में वैक्सीन सेंटर खोला, जहां कल सुबह साढ़े ग्यारह बजे से ड्राइव थ्रू वैक्सीनेशन की शुरुआत होगी। खास बात यह है कि सेंटर पर अठारह प्लस यानी अठारह साल से ज्यादा उम्र और चौवालीस साल तक के लोग जो हैं उम्र के, वो टीका लगवा सकेंगे। कोरोना वायरस के वार से भारत समेत दुनिया भर के तमाम देश कराह रहे हैं। रोजाना हजारों लोग कोरोना से मारे जा रहे हैं। दुनिया के कई देश इसे चीनी वायरस भी कहते हैं। लेकिन क्या वाकई जिस वायरस से लोग त्राही त्राही कर रहे हैं वो चीन से ही पैदा हुआ? अमेरिका के एक अखबार ने दावा किया कि पूरी दुनिया में कोरोना फैलने से एक महीने पहले चीन के वुहान लैब के तीन शोधकर्ता बीमार पड़ गए थे। इन तीनों शोधकर्ताओं को कोरोना के लक्षण थे और अस्पताल में इनका इलाज भी चला। मतलब ये कि कोरोना के वुहान कनेक्शन की बात खोखली नहीं है।
कोरोना महामारी ने पिछले करीब डेढ़ साल से दुनिया भर में तबाही मचा रखी है। इस वायरस ने करोड़ों लोगों को अपना शिकार बनाया और लाखों जिंदगियां निगल ली। भारत में तो कोरोना की दूसरी लहर से मौतों का आंकड़ा बढ़ता चला जा रहा है, लेकिन अब तक यह पता नहीं चल सका कि कोरोना वायरस की उत्पत्ति कहां और कैसे हुई।
डब्ल्यू एच ओ के अलावा कई देश इस बात की तफ्तीश कर रहे हैं कि कोरोना कहीं इंसान का बनाया वायरस तो नहीं है, कहीं चीन की वुहान लैब से इस घातक वायरस का कोई कनेक्शन तो नहीं है। दुनिया के ज्यादातर देशों का मानना है कि कोरोना वायरस के लिए चीन ही जिम्मेदार है, जबकि चीन इससे पल्ला झाड़ता रहा है। लेकिन इसी बीच अमेरिका के एक अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने एक ऐसा खुलासा किया है जिससे कोरोना वायरस के वुहान कनेक्शन पर कहीं ना कहीं मुहर लगती नजर आ रही है। वॉल स्ट्रीट जर्नल में छपी रिपोर्ट के आधार पर कहा जा रहा है कि चीन की वुहान स्थित प्रयोगशाला से ही ये घातक वायरस सामने आया और पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया। वॉल स्ट्रीट जर्नल में छपी रिपोर्ट की माने तो दुनिया में कोरोना वायरस फैलने से पहले चीन में वुहान की लैब के शोधकर्ता इससे संक्रमित हुए थे। वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के तीन शोधकर्ता नवंबर दो हज़ार उन्नीस में बीमार हुए थे। उन्होंने अस्पताल में इलाज के लिए मदद भी मांगी थी। गौर करने वाली बात यह कि इन शोधकर्ताओं में कोरोना के लक्षण पाए गए थे।
वॉल स्ट्रीट जर्नल के खुलासे से फिर एक बार चीन की वुहान लेबोरेटरी के ऊपर सवालिया निशान लग गए हैं। ये पहली बार है कि इस बात का खुलासा हुआ है कि नवंबर दो हज़ार उन्नीस से पहले वुहान लेबोरेटरी के तीन शोधकर्ता बीमार हुए थे और उन्हें कोरोना के लक्षण थे और उन्होंने अस्पताल में इलाज के लिए मदद भी मांगी थी। डब्ल्यू एच ओ की आगामी बैठक कोरोना वायरस के ओरिजिन के ऊपर फिर से होने जा रही है और आगे चलकर क्या करना है इसके ऊपर भी विचार विमर्श होगा।
सच क्या है और झूठ क्या? चीन के वुहान लैब के शोधकर्ता कोरोना पॉजिटिव हुए थे या नहीं? दुनिया में कोरोना फैलने से एक महीने पहले वुहान की लैब में क्या हुआ था? वुहान से कोरोना पूरी दुनिया में फैला या नहीं, इसकी पड़ताल चल रही है। लेकिन यह भी सच है कि नवंबर दो हज़ार उन्नीस के बाद यानी दिसंबर जनवरी के बीच दुनिया को कोरोना वायरस महामारी के बारे में पता लग गया था। यही नहीं, चीन के वुहान शहर से ही कोरोना से तड़प तड़प कर मरते लोगों की तस्वीरें सामने आई थीं। बीच सड़क पर लोग कोरोना से दम तोड़ते नजर आए थे। चीन की सरकार ने वुहान को पूरी तरह से सील कर दिया था। हालांकि विश्व स्वास्थ्य संगठन या कहें डब्ल्यू एच ओ की एक टीम कोरोना वायरस से जुड़े सच का पता लगाने के लिए वुहान भी गई थी, लेकिन चीन ने डब्ल्यू एच ओ की टीम को कुछ इलाकों में जांच नहीं करने दी। ये बात भी सामने आई थी कि चीन ने इससे जुड़े सभी सबूत मिटा दिए, लिहाजा इस जांच में डब्ल्यू एच ओ के हाथ कोई ठोस सबूत नहीं लग पाया और यह पुष्टि नहीं हो पाई कि कोरोना वायरस वुहान की लैब से ही फैला है।
लेकिन अब वॉल स्ट्रीट जर्नल की खुफिया रिपोर्ट में वुहान लैब से ही कोरोना वायरस के फैलने को लेकर खुलासा किया गया है, जिसके बाद एक बार फिर ये सवाल उठने लगे हैं कि क्या वुहान से ही कोरोना वायरस पूरी दुनिया में फैला।
W H O director general ने कहा था उस समय पर कि लेबोरेटरी से कोरोना वायरस बाहर आने की जो थ्योरी है उसकी रिपोर्ट पर डब्ल्यू एच ओ टीम ने ज़्यादा तथ्य ना होने की वजह से उस पर ज़्यादा काम नहीं किया था और ज़्यादा गौर भी नहीं कर पाए थे। सो, आगे चलकर इसकी जो इन्वेस्टिगेशन होगी उसमें कई आशंकाएं हैं कि ये आगे चलकर किस तरह की इन्वेस्टिगेशन डब्ल्यू एच ओ के तहत होगी।
वैसे वॉल स्ट्रीट जर्नल से पहले विज्ञान संबंधी मामलों पर लिखने वाले जाने माने ब्रिटिश लेखक निकोलस वेड ने भी वायरस की उत्पत्ति पर सवाल उठाए थे। वेड ने कहा था कि चीन के वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के शोधकर्ता कोरोना वायरस से मानव कोशिकाओं और चूहों को संक्रमित करने का प्रयोग कर रहे थे। इस तरह के प्रयोग के चलते ही कोविड नाइनटीन जैसा वायरस पैदा हुआ। यही नहीं, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप समेत कई लोग भी ये आशंका जता चुके हैं कि वायरस चीन की किसी प्रयोगशाला से फैला। हालांकि चीन इन बातों को नकारता रहा है और उसका कहना है कि ये वायरस सी फूड के जरिए देश में दाखिल हुआ।
दो हज़ार तीन से ये बी एस एल चार लेबोरेटरी है जो कि हाईएस्ट स्टैंडर्ड मानी जाती है। चीन में कई बार ऐसा हो चुका है कि जो बीजिंग की वायरोलॉजी लेबोरेटरी है वहाँ से कई तरह के कीटाणु बाहर निकल चुके हैं और वुहान की यह लेबोरेटरी चमगादड़ों के कोरोना वायरस के ऊपर शोध कर रही थी। दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में ही वुहान लेबोरेटरी ने कहा था कि उनके पास ऐसा सैंपल है जो कि सार्स कोविड नाइन्टीन से छियानवे प्रतिशत मिलता जुलता है।
खैर, अमेरिकी अखबार का कोरोना के वुहान कनेक्शन से जुड़ा यह खुलासा ऐसे वक्त सामने आया है जब दुनिया भर में जारी कोरोना के कहर के बीच जिनेवा में वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की अहम बैठक शुरू हो रही है। ये बैठक एक जून तक चलेगी। विश्व स्वास्थ्य संगठन की सबसे बड़ी निर्णायक संस्था की यह बैठक कोविड संकट खत्म करने के उपायों और भविष्य में ऐसी किसी महामारी के रोकथाम पर चर्चा करेगी। इस बैठक में दुनिया के अलग अलग देशों के प्रतिनिधि मंडल, यू एन पर्यवेक्षक, सहयोगी सदस्य, गैर सरकारी संगठनों के प्रतिनिधि भी शामिल होंगे। उम्मीद है कि इस बैठक में कोरोना को रोकने के साथ वायरस के चीन कनेक्शन पर भी चर्चा होगी। अगर चीन ने जानबूझकर दुनिया पर यह महामारी थोपी है तो उसे उसके किए की सजा भी दी जाएगी।